Hello everyone, welcome back to my new vlog video. This is Priyanka and आपका स्वागत है मेरे चैनल Priyankas fairytale vlogs पर। कि आप देख पा रहे होंगे मैं यहाँ पर बिल्कुल रेडी हूँ एंड मेरे कपड़ों में ये जो बैच लगा हुआ है इससे आप समझ पा रहे होंगे कि आज कुछ खास है। और जी हाँ, आज 15 अगस्त है, Independence day है। सो, आज मैं बस सुबह से तैयार होकर जस्ट स्कूल कैंपस से होते हुए मैं स्कूल की ओर निकल गई हूँ। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे ये रहा मेरा स्कूल एंड यहाँ पे लाइट्स लगी हुई हैं, स्कूल में सजा हुआ है स्कूल। एंड बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी पिछली रात को, तो कुछ स्कूल में ख़ास सजावट नहीं हुई है, तो क्योंकि प्रोग्राम भी कैंसिल था हमारा, बट 15 अगस्त है तो प्रोग्राम कुछ ना कुछ तो अरेंज ऑलरेडी हमने किया हुआ था। तो यहाँ पर प्रिपरेशन शुरू हो गई है, सारे टीचर्स एंड सारे बच्चे आ गए हैं जैसे कि आप देख सकते हैं। और बस इस तरह से कुछ माहौल था हमारे स्कूल का आज के दिन का, Independence day का। और आप देख सकते हैं कुछ इस तरह का स्कूल का पूरा माहौल है और बच्चे भी बिल्कुल रेडी हैं वाइट ड्रेसेस में। ये इतने सारे आप टीचर्स देख पा रहे होंगे, ये सारे हमारे स्कूल के टीचर्स हैं और कुछ सीनियर्स हैं यहाँ पर, कुछ जूनियर्स हैं, हम लोग जूनियर्स हैं यहाँ पर। एंड सारे जितने भी आप देख पा रहे होंगे दूसरे साइड में वो सीनियर्स आपको देख रहे होंगे, तो वो हमारे पुराने टीचर्स हैं। और यहाँ पर फाइनली सभी लोग ऑल सेट हैं एंड बच्चे भी खड़े हो गए हैं अपनी प्रॉपर जगह में। ये पूजा शुरू हो चुकी है राष्ट्रीय ध्वज की, हमारे तिरंगे झंडे की, और सब बस अब तैयार हैं फ्लैग होस्टिंग के लिए। और यहाँ पर प्रिंसिपल सर रेडी हो गए हैं एंड then उसके बाद में फ्लैग होस्टिंग किया, सभी ने राष्ट्रीय ध्वज को सलामी दी। और इसके बाद में बस as you know Jana Gana Mana start किया गया राष्ट्रीय गान। Then उसके बाद में इस वक्त मैं राष्ट्रीय गान कर रही थी तो मैंने पूरा वीडियो नहीं लिया, just for respect and you know this is so important for us. And then उसके बाद में हम बाहर आ गए हैं स्कूल के बाहर। आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर बच्चे सारे लाइन अप होकर जो है, जी हाँ, फ्लैग होस्टिंग के बाद यहाँ पर प्रभात फेरी के लिए हम लोग निकलते हैं। एंड जस्ट हमारे हॉस्टल के सामने ही छोटा सा गांव है, तो वहाँ पे जो मेन रोड है उसके आसपास सब लोग जो है जाते हैं एंड प्रभात फेरी करते हैं, नारे लगाते हैं आज के दिन के लिए। Then उसके बाद हम आ जाते हैं अपने कैंपस और यहाँ पे हम लोग सबसे पहले हॉस्टल में सभी लोग नाश्ता करते हैं। जी आज टीचर्स का भी नाश्ता हॉस्टल में ही हुआ था, क्योंकि आज स्पेशल डे है तो टीचर्स के लिए भी वहाँ पर कुछ व्यवस्थाएं थी खाने की। Then उसके बाद में हम यहाँ स्कूल आ जाते हैं और बारिश का कुछ मौसम बन रहा था तो कुछ इस तरह से थोड़ा मोड़ा जो अरेंजमेंट किया हुआ था हमने तो यहाँ पर हमने शुरू किया। एंड आप देख सकते हैं यहाँ पे प्रोग्राम शुरू हो चुका है, गाने, डांस, सॉन्ग्स एंड बहुत सारे डांस, कल्चरल सॉन्ग्स हुए, कल्चरल डांसेस हुए।
जैसे कि आप जानती हैं, मेरा जो स्कूल है वो बिल्कुल ट्राइबल एरिया में है, तो यहाँ का जो स्पेशल फोक जो डांस होता है, फोक डांस होता है, वो भी ज़्यादातर हुए। बच्चों ने अपने एरिया के जो संस्कृति है उसको बहुत ही अच्छे से दिखाया एंड उनके डांस बहुत ही अच्छे थे। बच्चों ने और टीचर्स ने सभी ने मिलकर जो है इन सब डांस की प्रैक्टिस की थी। एंड जस्ट टू डेज़ का हमारा प्लान था, क्योंकि इससे पहले जो है बच्चों का कभी भी स्कूल में प्रोग्राम नहीं होता था, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट में है हमारा जस्ट स्कूल, तो डिस्ट्रिक्ट में ही जो पुलिस ग्राउंड होता है वहाँ पे मतलब सारे अधिकारी, बड़े-बड़े अधिकारी वहाँ पे आते हैं एंड वहीं पर फ्लैग होस्टिंग होती है। तो हमारे सारे स्कूल के, हमारे स्कूल के ही सारे बच्चे वहाँ पर जाते हैं अपना जो प्रोग्राम है वो देने के लिए, अपना जो डांस है, सॉन्ग्स जो भी होता है वो सब वहाँ पे डिस्ट्रिक्ट लेवल पे होता है। तो इस टाइम फर्स्ट टाइम होने जा रहा था हमारे स्कूल में ही प्रोग्राम, क्योंकि वहाँ का कैंसिल हो गया था हमारे स्कूल से। सो हमने स्कूल में ही सारा जितना भी हो सका हमने सोचा कि क्यों ना बच्चों ने इतनी लगन से प्रिपरेशन की है तो उनका जो प्रोग्राम है यहीं पर करा दें। Then उसके बाद में ये सारे प्रोग्राम्स होते हैं एंड जो भी चीज़ें व्यवस्थाएँ थीं तो स्कूल में ही हम करा देते हैं, ताकि बच्चों ने जो एटलीस्ट प्रैक्टिस की थी वो दिखा पाएँ और वो एटलीस्ट मन से खुश हो पाएँ। तो हमने बस यहीं पर प्रोग्राम किया और आप देख सकते हैं बच्चे कितने प्यारे डांस कर रहे हैं, कितना अच्छा डांस कर रहे हैं। और बस इनको, इन्होंने जो डांस किए हमको देखकर बहुत अच्छा लगा। हमारे स्कूल के जो बच्चे हैं वो कल्चरल एक्टिव एक्टिविटीज़ में बहुत ही ज़्यादा अच्छे हैं एंड प्लस पढ़ाई में भी अच्छे हैं, हर तरह से अच्छे हैं और <laughs> सभी टीचर्स को अपने बच्चे अच्छे ही लगते हैं। जी हाँ। एंड यहाँ पे ड्रामास वगैरह भी हो रहे थे, आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्रामा के लिए पूरा जो है ये पूरा प्रिपेयर किया गया था। एंड यहाँ पे बाल विवाह से रिलेटेड कुछ इस ड्रामा का मेन टॉपिक था। एंड जो अन जो ग्रेजुएट गर्ल्स होती हैं, लड़कियाँ होती हैं, तो उनको अगर वो पढ़ाई लिखाई करती हैं तो उनको किस तरह से जो है नीचा दिखाने की कोशिश करते हैं कुछ परिवार, कुछ परिवारों में। एंड दहेज प्रथा को लेकर और एजुकेशन को लेकर लोग जो है अवेयर नहीं हैं, उस चीज़ से रिलेटेड ये पूरा ड्रामा था। एंड बच्चों ने बहुत ही अच्छे से इसको किया और गांव में किस तरह से लोग बिहेव करते हैं शादी के लिए खासकर, एंड जो पढ़े लिखे होते हैं उनके लिए भी कुछ अवेयर नहीं होते हैं लोग, तो इस चीज़ से रिलेटेड बच्चों ने बहुत ही अच्छे से इस नाटक का प्रदर्शन किया। और बस सारी एक्टिविटीज़ जितनी भी हुई इस प्रोग्राम के थ्रू इस आज के दिन बहुत अच्छी लगी। एंड आप देख ही सकते हैं कुछ इस तरह से माहौल था और कुछ बारिश की बूंदें भी आ रही थीं और बस मौसम कुछ इस तरह का था, तो बस सब लोग एंजॉय कर रहे थे बैठ के, क्योंकि ख़ास कुछ ज़्यादा प्रिपरेशन नहीं हुआ था, बट बच्चों की खुशी के लिए हमने ये इतना अरेंजमेंट कर लिया था कि चलो कुछ नहीं हुआ तो कुछ तो सही, क्योंकि बच्चे जाने वाले थे डिस्ट्रिक्ट लेवल में डांस करने के लिए, बट वो किसी रीज़न से कैंसिल हो गया, तो हमने फिर स्कूल में ही सारा प्रोग्राम सेट किया। तो बस ये कुछ था प्रोग्राम एंड आप बच्चों को देख सकते हैं, प्यारे प्यारे बच्चों को। बारिश की बूंदों की वजह से बच्चे यहाँ साइड में बैठ गए थे। ये जो है हमारे स्कूल का कुछ प्रोग्राम था एंड बहुत सारे डांसेस किए बच्चों ने, हर क्लासेस से बच्चों ने अपना पार्टिसिपेशन किया डांस के लिए। खासकर डांस बहुत ज़्यादा हुआ क्योंकि यहाँ पे हर तरह के डांस बच्चों ने अपने शो किए। तो ये कुछ तरह से एक्टिविटीज़ होती हैं एंड ये छोटी सी प्यारी सी बच्ची जो आप देख पा रहे हैं ये सिक्स क्लास की बच्ची है। इसने बस सडनली प्लान किया था डांस के लिए और बहुत प्यारा ही किया था। एंड ये है उसी मैम एंड मैं एंड यहाँ पे गौरी मैम है जो कि स्नैप बना रहे हैं। जी हाँ, थोड़ा सा फ्री टाइम मिल गया तो जस्ट हमने स्नैप बना लिया छोटा सा। बस यहाँ तक प्रोग्राम हमारा ख़त्म हो जाता है और फिर हम उसके बाद आ जाते हैं लंच के लिए। जी हाँ, वो भी हॉस्टल फिर से अगेन हमारा जो खाना था आज का, आज हॉस्टल में ही हम लोग के लिए प्रिपेयर किया गया था। बच्चों के साथ साथ हमको भी ट्रीट मिल रही थी हॉस्टल में। जी हाँ, हॉस्टल वार्डन मैम ने अपनी तरफ से जो है हम लोग के लिए अरेंजमेंट किया था सभी टीचर्स के लिए। Then हम लोग यहाँ पर हॉस्टल में आ गए। ये हॉस्टल का मेस है जो कि आप देख सकते हैं एंड ये हमारी थालियाँ लगी हुई हैं। Then इसके बाद में हम सभी टीचर्स ने साथ में मिलकर यहाँ पर खाना खाया एंड यहाँ पे आप, आप देख सकते हैं दाल चावल एंड खीर पूड़ी थी यहाँ पे एंड जो कि आप देख सकते हैं सारे टीचर्स यहाँ पे मिलकर खा रहे हैं। और यहाँ पर मेरी भी थाली लग गई है, सो मैं भी खा रही हूँ खाना। सो ये रहा हमारा आज का लंच एंड बस कुछ इस तरह से जो है हमने लंच किया यहाँ पर। और प्रोग्राम तो जैसे कि आपने देखा ख़त्म हो चुका है। Then ये रही खान मैम <laughs> और मैं इनका खीर खाते हुए इनकी वीडियो ले रही थी कि खाओ खाओ खूब खाओ। ये जो है हमारे साथ के ही कलीग हैं, साथ वाली मैम हैं। जी हाँ, न्यूली अपॉइंटेड Teacher जो कि हमारे साथ ही अभी डेढ़ साल पहले अपॉइंटेड हुए थे इस स्कूल में। Then ये हैं टेकाम मैम। पर्सनली इन मैम का नेचर मुझे बहुत पसंद है एंड ये मुझे सच में बहुत पसंद है इनका नेचर। नया नया कैंपस है, वैसे सारे लोग बहुत अच्छे हैं बट पर्सनली वो मुझे बहुत अच्छी लगती हैं। एंड ये हम लोग सभी लोग जो साथ वाले जो टीचर्स हैं। सो फाइनली हमने लंच कर लिया है और अब हम जा रहे हैं अपने रूम क्योंकि प्रोग्राम्स भी हो चुके हैं एंड हमने लंच भी कर लिया है। तो ये था आज का हमारा प्रोग्राम। एंड then उसके बाद अगेन टेकाम मैम की स्कूटी में मैं बैठती हूँ और हम रूम आ जाते हैं। उसी मैम पहले ही आ गई थी क्योंकि उनके सिर में बहुत तेज़ दर्द हो रहा था। Then मैं रूम आ जाती हूँ और मुझे उसी मैम बताती हैं कि मैंने जो है लॉक लगाना भूल गई थी, मैंने ताला सिर्फ लटका दिया, डिजिटल लॉक था तो मैं, मुझे समझ नहीं आया और मैंने गलती कर दी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा टेंशन ले रही थी बट सब कुछ ठीक था। एंड क्योंकि कैंपस के अंदर है तो कोई डर नहीं रहता, ऐसे ऐसे नॉर्मल लॉक भी हम लगा सकते थे बट ठीक है, हमारी अपनी सेफ्टी का ध्यान हमें खुद ही रखना पड़ता है। Then यहाँ पर मेरा Vlog एंड हो जाता है और मैं जा रही हूँ चेंज करने के लिए। ये था मेरा छोटा सा प्यारा सा Vlog एंड आप सभी को कैसा लगा कमेंट एंड शेयर ज़रूर करिएगा। कोई क्वेश्चन हो तो ज़रूर पूछेगा।
और मैं यहाँ पर कुछ पिक्चर्स ऐड कर रही हूँ जो कि उसी दिन की हैं। एंड ये जो प्रोग्राम के बीच में जो मैंने पिक्चर्स ली थी ये उसी की बस स्नैप्स हैं।
एंड यहाँ पे कुछ बच्चों को रिवॉर्ड भी दिए गए थे, तो उसकी भी पिक्चर्स ऐड कर रही हूँ जिसकी वीडियो मैं नहीं ले पाई थी। तो मिलती हूँ मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो Vlog में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।